नमस्कार, मैं शारदा पांडे Asan Zindagi के इस एपिसोड में आपका स्वागत करती हूँ। आज मैं आपको बताऊंगी पौष पूर्णिमा के बारे में। उसके पहले ये बताऊंगी कि इस समय मैं अपने घर में हूँ, ससुराल में, प्रयागराज में घर बनवा रही हूँ और अभी कुछ दिनों तक और रहूँगी, वहीं से आपको वीडियो दे रही हूँ। तो जो पौष की पूर्णिमा होती है वो उसका भी महत्व होता है। पौष की पूर्णिमा को शाकंभरी जयंती मनाई जाती है और शाकंभरी माता जैसे हम चार नवरात्रियाँ मनाते हैं तो एक नवरात्रि ये भी है शाकंभरी माता का, जो कि अपने इस्कॉन के अनुयायी हैं जो वो मनाते हैं और वैष्णव जन के लोग भी मनाते हैं। तो ये नवरात्रि 21 जनवरी 2021 से शुरू होके और पूर्णिमा तक चलती है। तो शाकंभरी जयंती मनाई जाती है। शाकंभरी माता माता दुर्गा की दूसरी स्वरूप हैं। तो इस दिन जो भी शाकंभरी माता को मानते हैं वो उनका पूजन करते हैं और उनका जन्मदिन भी मनाते हैं। जैसे मैं बताती हूँ कि सभी पूर्णिमा पूर्णिमा जो तिथि होती है वो देवताओं के नाम होती है। इस दिन माँ लक्ष्मी के साथ साथ सत्यनारायण जी के पूजा का काफ़ी महत्व है और शशि पूजन का भी काफ़ी महत्व है। शशि यानी चंद्र देवता। तो जो पूर्णिमा का व्रत करते हैं वो चंद्र देवता का आवाहन करके पूजन करते हैं। जैसे कि मैं करवा चौथ में दिखाई हूँ आवाहन की विधि, तो पूर्णिमा में भी आप करवा चौथ का थाली सजाने का वीडियो जब सर्च करेंगे तो चंद्रमा का आवाहन का जो पूजा थाली में पलाश की पत्ती गर्म करके मैं दिखाई हूँ, तो वही चंद्र आवाहन पूर्णिमा पर भी उसी तरीके से किया जाता है और चंद्रमा का पूजन किया जाता है और अर्घ दिया जाता है। जो व्रतधारी पूर्णिमा का व्रत करते हैं वो नमक नहीं खाते हैं, एक टाइम मीठा भोजन करते हैं। और तमाम कमेंट हैं, कमेंट का जवाब मैं काफ़ी दिनों से नहीं दे पा रही हूँ। जो जो महत्वपूर्ण कमेंट हैं वो हमारा बच्चा बताता है तो मैं उसका जवाब दे रही हूँ, क्योंकि ये जुड़ा हुआ है इस वीडियो से। तो तमाम जो लोग पूर्णिमा का व्रत करते हैं तो उनका ये मानना है कि पूर्णिमा के जैसे जिसका व्रत पूरा हो गया है, बारह या चौबीस जितना भी करते हैं वो, तो पूर्णिमा का व्रत का उद्यापन उनको करना है। तो मैं आप सभी से ये बताना चाहूँगी कि पौष की पूर्णिमा पर आप पूर्णिमा के व्रत का उद्यापन न करें। उसके बाद जैसे कि जो पूर्णिमा का जो व्रत करते हैं वो सत्यनारायण जी की पूजा शाम को करते हैं या सुबह करते हैं, तो उनका ये कहना है कि जो सत्यनारायण जी का जो कथा होता है, पूजा करके कथा जो चौकी पर फोटो रख के और केदली का पत्ता लगा के कलश वगैरह रख के जो पूजा हम सत्यनारायण जी की पंडित जी से कराते हैं, तो वो किसी विशेष विधि में कराया जाता है, करा सकते हैं। लेकिन जो अगर आप चाहें तो हर पूर्णिमा पर भी करा सकते हैं। लेकिन कमेंट ये है कि क्या मैं, यानी जो व्रत कर रहे हैं वो पूर्णिमा का जो व्रत कथा होता है वो खुद पढ़ के ऐसे साधारण ही पूजा कर लें क्या? तो बिल्कुल हाँ, आप कर सकते हैं। सभी पूजा जो मैं दिखाई हूँ वो इसी तरीके की पूजा दिखाई हूँ कि जो घर गृहस्थ वाले सामान्य लोग हैं वो घर में ऐसी ही पूजा कर सकते हैं। तो आप सत्यनारायण जी की हर पूर्णिमा पर पूजा खुद कर सकते हो। जब आप उद्यापन करो तो मंत्रोच्चारण के साथ पंडित जी को जरूर बुलाएं, तो वो मंत्र द्वारा आपका व्रत का जो भी भूल चूक रहता है वो उद्यापन में पूरा करके उसको संपूर्ण कर देते हैं। पौष की पूर्णिमा 28 जनवरी 2021 गुरुवार के दिन है। उस दिन से ही माघ स्नान शुरू हो जाएगा। माघ नियम, जैसे कार्तिक नियम होता है, लोग निभाते हैं। कार्तिक में बहुत सारे लोग हमारे जो युवा हैं वो बोलते हैं कि हम एक महीने का नियम निभाते हैं, तो बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कि माघ का नियम भी निभाते हैं। तो जो भी माघ का नियम निभाते हैं वो जानते हैं कि माघ महीने में जब जो नियम निभाते हैं उनके लिए बता रही हूँ, सबके लिए नहीं। माघ महीने में जो नियम निभाते हैं वो गर्म पानी से नहीं नहाते, आग नहीं तापते, एक माह तक मूली का त्याग कर देते हैं, यानी मूली नहीं खाते। और इसके अलावा भी तमाम ऐसी चीज़ें हैं जो कि नहीं खाते माघ नियम में। लहसुन, प्याज, गाजर, गोभी, मसूर, मूली, ये सभी चीज़ें हैं जो कि नहीं खाते जो नियम निभाते हैं। जो माघ नियम निभाते हैं, यानी जो कल बात शुरू होगा हमारे प्रयागराज में, तो जो वहाँ रहते हैं, जब वो गंगा स्नान करते हैं उनको पता है, तो वो उस समय अपने जो उनके पितर हैं उनके नाम से स्नान करते करते ही गीले कपड़े में ही पितरों के नाम से अंजलि से जल उठा के देना चाहिए। बहुत ही पुण्य का काम है, सीधे ये जल पितरों को मिल जाता है। वो महिला हो, बच्चा हो, पुरुष हो, कोई भी इस विधि को कर सकता है। ज़्यादातर सयाने लोग ही जाते हैं कल्पवास करने। और उसके बाद जब हम स्नान कर लें, कभी भी देव को जो पूजन होता है वो गीले कपड़े से नहीं होता है, सिर्फ पितर का होता है। जब हम स्नान कर लें तो शुद्ध वस्त्र धारण करके, पुरुष हों तो पीले या सफ़ेद, स्त्रियां हों तो काला नीला छोड़ के बाकी सभी हल्के कलर का वस्त्र धारण करके सिर को ढक के भगवान भास्कर को, सूर्य नारायण को इस माह में जल जरूर दें। तो सूर्य का जैसे कि कहावत में बोलता है कि माघ तिल तिल करके बढ़ता है, तो भगवान का जो तेज होता है, जो अभी धूप जो लगती है भगवान जी की, सूर्य भगवान के, तो हल्की लगती है, तो तिल तिल करके तेज भगवान का बढ़ने लगता है। सूर्य को जल जरूर देना चाहिए माघ स्नान के बाद, जैसे कल्पवास में है या घर में है, कहीं भी है, सूर्य को जल तो सभी को देना चाहिए। इस विधि में जो माघ विधि का नियम है उसको बता रही हूँ। फिर आपको बताऊंगी।
कि जो पूर्णिमा का कई बार भी बताई हूँ मैं, पूर्णिमा का जो ये पौष की पूर्णिमा है, सभी पूर्णिमा में बताती हूँ कि माँ लक्ष्मी को उस दिन विशेषकर पीपल में पीपल में आप खड़े हो जाइए नौ बजे से ग्यारह बजे तक। जब आप खड़े हो जाएँगे तो जितनी ऊंचाई पर आपका हृदय है उतनी ऊंचाई के पीपल सामने पीपल को आप ऐसा अपने आप में एहसास करें कि माँ लक्ष्मी भगवान श्री हरि विष्णु के साथ मुस्कुराती हुई इस वृक्ष में विद्यमान है और हमको देख रही हैं और हम माँ लक्ष्मी को आवाहन कर रहे हैं। तो गाय के कच्चे दूध से, जैसे मैं बताई हूँ कि आपके हृदय के सामने पीपल का जो भाग है वहाँ से आप कच्चा दूध डालिए और वो दूध वहाँ से ढलते हुए नीचे आ जाता है पीपल के जड़ में। फिर उस जड़ की मिट्टी गीली होती है, उस जड़ की मिट्टी को उठा के अनामिका उंगली से आप यहाँ मस्तक पर तिलक लगाइए। ये लक्ष्मी को अति प्रसन्न करने वाला उपाय है। तो आप ऐसा करिए, कुछ सफ़ेद वस्तुओं का दान है जो कि आपको मैं बता रही हूँ, पहले भी बताई हूँ, तो इसको आप नोट कर लीजिए कि सफ़ेद वस्तुओं में क्या-क्या वस्तु दान दी जाएगी इस दिन। <clears throat> तो आप इसको नोट कर लीजिए। चावल, चीनी, गाय का घी, चांदी। चांदी यानी थोड़ा बहुत कुछ हो, चांदी नहीं है तो कोई ज़रूरी नहीं है, चांदी के जगह आप सफ़ेद फूल भी दे सकते हैं। सफ़ेद वस्त्र, सफ़ेद वस्त्र यानी हम जब कोई किसी पुरुष को देंगे पंडित जी को तो सफ़ेद वस्त्र पूर्णिमा के दिन आप ज़रूर दान करें। कपूर, फूल, दूध और इत्र, क्योंकि इत्र इसलिए बोल रही हूँ कि माँ महालक्ष्मी वैभव की प्रतीत हैं, यानी जहाँ लक्ष्मी है वहाँ खाने में पीने में हर तरह में वैभव आता है। इसीलिए कहा जाता है कि गाय, गरीब और गौरैया, इन तीन जीवों को भोजन कराने से, यानी प्रतिदिन जो भोजन कराते हैं उनका खुद का जीवन और उनके वंशजों का जीवन, यहाँ तक कि अगले जन्म में भी खाने का वैभव सदैव बना रहता है। आप बोलेंगे खाने का वैभव कैसे बना रहता है, तो मैं आपको बताना चाहूँगी कि आपके यहाँ धन भले ही क्यों न सीमित हो, ऐसे और कार्य करने के लिए कि हम फ़्लाइट से कहीं यात्रा ना करें, भले ही ना कर पाएँ, हमारे महल अटारी घोड़ा गाड़ी भले ही ना हो, लेकिन उनके घर का जो खाने का वैभव होता है वो बना रहता है। वो कैसे कि वो कभी न कभी उनके पूर्वज या खुद ये चीज़ को किए रहते हैं कि गाय, गौरैया और गरीब को हमेशा अनाज देने से, भोजन देने से खाने में संपन्नता बनी रहती है। उनके यहाँ हमेशा दाल, चावल, रोटी, सब्जी के साथ घी, अचार, दही, पापड़ ज़रूर होता है, भले ही उनके यहाँ धन की कमी हो। तो आप इसको ज़रूर करें। गौरैया मतलब हम पक्षी के बारे में बोल रहे हैं, कोई भी पक्षी हो, कबूतर हो, जो कौआ होता है शनि का, इनका शनि का मान्यता दिया गया है, और जो कुत्ते होते हैं वो केतु के मान्यता दिया गया है, केतु का रूप।
तो जब हम अपने पुत्र की सुरक्षा के बारे में बात करना चाहते हैं, करते हैं, तो हम केतु को प्रसन्न करते हैं, यानी कुत्ते को रोटी देते हैं। Asan Zindagi में एक वीडियो पड़ा हुआ है कि इन तीन जीवों को प्रसन्न करने से कैसे दैहिक, दैविक और भौतिक के ताप से आदमी बचा रहता है। तो मैं आपको बता रही हूँ पौष की पूर्णिमा का महत्व। आप इस दिन क्या करें क्या ना करें, उद्यापन करना है तो माघ की पूर्णिमा में करें और कल्पवासियों का कल्पवास शुरू हो जाएगा, माघ नियम भी शुरू हो जाएगा। और आपको जो भी मतलब कि आगे जो कार्य करने होंगे, शादी का, ब्याह का, जो भी शुभ कार्य करने होते हैं, क्योंकि खरमास चौदह तारीख को हो समाप्त हो गया है, चौदह जनवरी को हो खरमास समाप्त हो गया है। फिर भी लोगों के मन में ये रहता है कि पूस, पूरा पूस उतर जाए उसके बाद ही हम शादी ब्याह के लिए, बेटी या बेटे के लिए शादी ब्याह देखने आए जाएं, तो ये भी उचित है। तो पूर्णिमा से ही आप शुभ कार्य का प्रारंभ कर सकते हैं, लेकिन शादी ब्याह सिर्फ आप देख सकते हैं, कर नहीं सकते, क्योंकि अप्रैल से पहले कोई मुहूर्त नहीं है शादी ब्याह का। सिर्फ शादी ब्याह का ही नहीं, बृहस्पति अस्त होने से और सुकवा डूबने से कई ऐसे इस समय परेशानियां आ गई हैं अप्रैल तक कि कोई मुहूर्त ही नहीं है, न गृह प्रवेश का, न शादी का, न ब्याह का, न मुंडन का। तो आपको बता रही हूँ पौष पूर्णिमा के साथ साथ थोड़ी बहुत और जानकारियाँ, जैसे कि ठंड चल रहा है तो ठंड में आप कहीं किसी गरीब को देखें, तमाम गरीब के बच्चे रहते हैं, तमाम बूढ़े लोग रहते हैं, बीमार रहते हैं, उनको पहनने को ओढ़ने को नहीं है, तो किसी भी कलर का, किसी भी रंग का वस्त्र आप उनको ऊनी कपड़े दान कर सकते हैं। उनको पाँव में पहनने के लिए चरण पादुका, चप्पल, जूता कुछ भी दान कर सकते हैं, क्योंकि ठंड अभी ज़्यादा है और प्रयागराज में तो इतनी ठंड है। मैं काफ़ी दिनों के बाद यहाँ रुकी हूँ, मुँह से धुआं निकलता है और सुबह एकदम से, मतलब रात को सात बजे के बाद इतना कोहरा पड़ता है कि एकदम आंगन बड़ा सा है, आंगन में झड़ता रहता है कोहरा एकदम, कुछ अगर कपड़े रख दो तो भीग जाता है। तो इन सबको दान करें। इसी तरीके से जो आगे आगामी त्यौहार आएंगे उन सभी का वीडियो आपको दूंगी। तो ऐसे ही आप हमारे साथ बने रहें। आपके प्रश्नों का उत्तर भी समय-समय से देती रहूँगी, यानी देती रहती हूँ। यहाँ पर बहुत ज़्यादा समय नहीं है तो ज़्यादा उत्तर नहीं दे पाती हूँ। तो आप हमारे साथ बने रहें, देखते रहें Asan Zindagi. तब तक के लिए नमस्कार।